अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा जी, आज का व्लॉग मैंने दोपहर से स्टार्ट किया था, सफ़ाई वगैरह हो चुकी थी, हेल्पर्स जो है सफ़ाई करके जा चुकी थी। आज मेरे बेटे की बर्थडे है तो इस वजह से थोड़ा सा ख़ास काम किया हम लोगों ने। <laughs> वैसे तो घर वर डेली रूटीन में साफ़ होता ही है और जो हेल्पर आती हैं वो ज़ाहिर सी बात है नीचे का ही सब करके जाती हैं, बाकी ऊपर का बेड, कबर्ड्स, ड्रेसिंग ये सब तो आप लोगों ने खुद ही देखना होता है और यही सब बहुत ज़्यादा फैला हुआ होता है। जब तक बेड साफ़ ना हो तो पूरा रूम चाहे जितना भी साफ़ हो जाए बट साफ़ ही नहीं लगता। तो मेरी बेडशीट मुझे गंदी सी लग रही थी तो मैंने अपनी बेडशीट चेंज कर ली थी। इसके बाद मैंने अपनी ड्रेसिंग साफ़ कर ली थी। ड्रेसिंग पे कुछ चीज़ें रखी हुई हैं और मेरी ड्रेसिंग पे बहुत ज़्यादा मट्टी आती है क्योंकि ड्रेसिंग के बिल्कुल लेफ़्ट साइड पर है ना विंडो है। वैसे मैं वो बंद रखती हूँ बट फिर भी थोड़ी थोड़ी मिट्टी आ ही जाती है। उसके बाद अच्छा जी मैंने यहाँ निकाल लिया था अपना ड्रेस जो मैंने आज पहनना था और ज़यान को पहनाना था। समझ नहीं आता ना मतलब कपड़े <laughs> हर इवेंट के लिए, हर ओकेज़न के लिए एक नया सूट किस तरह सिलवाओ, कैसे स्टिचिंग कराओ। तो बस ये तो मैंने सादा सा ही सिलवा लिया था। मेरे ससुर ही मेरे कपड़े सीते हैं, वो बहुत अच्छे टेलर हैं और बस उन्होंने ही मेरा सूट सिया था। बाकी ज़यान का तो मैं रेडीमेड लाई थी। अच्छा जी, उसके बाद मैं आ गई थी किचन में। आज मैंने बनानी थी स्पेगेटी। मेन्यू में और भी कुछ था बट वो बाहर से आना था तो स्पेगेटी मैंने घर में बनानी थी। अच्छा जी, स्पेगेटी बनाने के लिए मैंने यहाँ ले लिया था ऑयल। अच्छा, ऑयल आप अपने हिसाब से ले लें, मैं ज़्यादा नहीं डालती क्योंकि चाइनीज़ में ना ऑयल ऊपर तैरता हुआ अच्छा नहीं लगता। इसके बाद मैंने ले लिया था वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि जब हम चिकन डालते हैं ना तो चिकन की जो स्मेल होती है वो लहसुन अदरक के पेस्ट से ख़त्म हो जाती है और बहुत ही अच्छा सा, बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। बस मैं हर चीज़ में ना मतलब चाहे मीट की चीज़ हो या चिकन की हो, लहसुन अदरक का पेस्ट लाज़मी लाज़मी यूज़ करती हूँ, उससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाता है और चिकन या गोश्त की जो है स्मेल भी मर जाती है। अच्छा, उसके बाद मैंने यहाँ डाल दी थी आधा किलो चिकन। चिकन को हल्का सा तेल में ऑयल में ब्राउन करने के बाद मैंने इसमें डाल दिया था थ्री टेबल चिकन पाउडर और अपने टेस्ट के हिसाब से मैंने चिली फ्लेक्स यानी कुटी मिर्च डाल दी थी और काली मिर्च। काली मिर्च वन टेबल स्पून ले लें आप, इससे बहुत ही अच्छा चाइनीज़ का टेस्ट निकल जाता है, मैं कहती हूँ। अच्छा, चिक अच्छा चाइनीज़ में जब भी बनाती हूँ ना तो मैं इसमें प्याज लाजमी ऐड करती हूँ, मुझे प्याज का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ मैंने ले ली थी एक बंद गोभी, दो शिमला मिर्च, एक टमाटर और एक प्याज, ठीक है। अच्छा मैंने स्पेगेटी जो ली थी वो आधा किलो बॉईल की थी, उसमें मैंने ये सब चीज़ें डाली थी। पहले मैंने गोभी डाल दी थी, शिमला मिर्च डाल दी थी, क्योंकि ये थोड़ी सी प्याज और टमाटर के मुकाबले में थोड़ी सी हार्ड होती हैं, तो इनको थोड़ी सी सी देर मैंने पका लिया था। अच्छा बाहर से चाउमीन मंगाओ ना तो मुझे वो बात नहीं लगती, मतलब मैं सुनती हूँ लोगों से कि बहुत अच्छी है चाउमीन, यहाँ की बहुत अच्छी है, वहाँ की बहुत अच्छी है, बट वो लोग ना सॉसेस इतने ज़्यादा ऐड कर देते हैं और मतलब बिल्कुल फीका होता है एक तो, और एक बहुत ज़्यादा सॉसेस ऐड हो जाते हैं, तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि मैं स्पेगेटी जब भी कोई घर में कुछ हो या मेहमान आए या जिसको स्पेगेटी जिसको चाउमीन पसंद हो तो मैं घर में ही स्पेगेटी बना लूँ, तो बहुत अच्छी बन जाती है और मतलब बरकत भी होती है, इंसान पेट भर के खा लेता है और बहुत लाइट होती है, बहुत मज़े की होती है। अच्छा जी, यहाँ पर मैंने इन चीज़ों को पका लिया था, ये रेडी हो गई थी और यहाँ मैंने स्पेगेटी भी बॉईल करके रख ली थी। पानी में नमक और ऑयल डालकर मैंने स्पेगेटी बॉईल की थी। खाने के टाइम इन दोनों को मिक्स करके और सर्व करूँगी। अच्छा जी, यहाँ हो चुकी थी डेकोरेशन, इसके बाबा और चाचू मिलकर <laughs> डेकोरेट कर रहे थे, बहुत ही प्यारा इन लोगों ने डेकोरेट कर दिया था वैसे, नो डाउट अच्छा तो लग रहा था। इसके बाद ज़यान को मैंने कर दिया था रेडी और ज़यान माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा लग रहा था और बहुत इतरा भी रहा था। <laughs> बच्चे अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत होते हैं, अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह ताला ने आ, मुझे इतना प्यारा सा बेटा दिया और अल्लाह पाक जिनकी जिन जिनकी औलादें नहीं अल्लाह पाक उन सबको भी इस बहुत प्यारी नेमत से नवाजे, अल्लाहुम्मा आमीन। अच्छा मेरी अम्मी को आने में थोड़ी सी देर हो गई थी तो <laughs> इतने में खाने का टाइम हो गया, तो सबने बोला पहले खाना खा लिया जाए। खाने में हम लोगों ने मंगवाया था पिज़्ज़ा, हम लोगों ने पाँच लार्ज पिज़्ज़ा मंगवा लिए थे, हम टोटल थर्टीन अफराद थे तो पाँच लार्ज पिज़्ज़ा मंगवा लिए थे। इसके अलावा ये देखिए मैंने स्पेगेटी जो है मिक्स करके और बहुत ही अच्छा लुक आ रहा था, बहुत ही बिल्कुल ऐसा लग रहा था बाहर से मंगाई है, बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी भी बनी थी। इसके अलावा हम लोगों ने कढ़ाई मंगाई थी दो तरह की अलग अलग। तो ये था हमारा डिनर एंड डिनर हमने कर लिया था। उसके बाद हमने किया था केक कटिंग। <laughs> तो ये है केक कटिंग के कुछ लम्हात जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर ये हुआ था कि दो कैंडल्स मंगवाई थी, जिनमें से एक जो है जब इसको जलाया तो वो उड़कर मेरे ही ऊपर आ गई और इसलिए वो तो यहाँ जलती हुई नहीं दिख रही, दूसरी जली थी बस। अच्छा ज़यान बहुत ज़्यादा हैप्पी था क्योंकि मतलब फ़र्स्ट टाइम उसने ऐसा कुछ देखा था, लास्ट टाइम तो वो बहुत छोटा था जब हमने सेलिब्रेट किया था। इसके अलावा ये सब इसके गिफ्ट जमा हुए हैं, बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट दिए हैं सबने, इसके चाचूज़ ने, इसके मामूज़ ने। <laughs> एक चाची हैं उन्होंने, इसकी आनी अंकल ने एंड नानू ने बहुत ही अच्छे गिफ्ट्स दिए हैं। थैंक यू सो मच आप सबका, आप लोगों ने बहुत कुछ दिया और बहुत अच्छा दिया। पीछे ज़यान सो रहा था, बहुत थक चुका था ये, इसने पूरा दिन मुझे बहुत सताया था।
सो ही नहीं रहा था। जब बस मैंने कह दिया कि आज नानू आएंगी, आनी आएंगी, तो पूरा दिन बस नानू आनी यही करता जा रहा था और सोया नहीं बिल्कुल भी। वैसे ही दोपहर में थोड़ी देर सो जाता है बट बिल्कुल भी नहीं सोया उस दिन तो। अच्छा जी, इसके साथ मैं लास्ट ईयर के जब इसकी फ़र्स्ट बर्थडे थी, जबकि कुछ आपके साथ क्लिप्स शेयर कर रही हूँ। ये पूरा डेकोरेट किया था मेरे देवरों ने और लोग यकीन नहीं करते कि ये मतलब घर में ख़ुद डेकोरेट किया था। इसके अलावा ये कॉस्ट्यूम था ज़यान का, शार्क वाला, हमने शार्क की थीम रखी थी और शार्क का ही कस्टमाइज़ केक बनवाया था। अच्छा जी, आपको मेरा व्लॉग कैसा लगा, मेरी वीडियो कैसी लगी, सब चीज़ें कैसी लगी, आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और जिन जिन ने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।